हेलो, कैसे हो आप लोग? Welcome back to my channel. आज mix sprouts sabji बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी बनकर तैयार होगा। आप किसी भी कटोरी से माप लें, छोटी सी कटोरी से वन फोर्थ कटोरी मोठ डाले हैं। ये मोठ है, moong की तरह ये दिखता है। साबुत masur डालेंगे one fourth cup, one fourth cup moong डालेंगे, साबुत moong. तीनों को बराबर मात्रा में लेंगे। हाफ कप इससे साबुत chana लेंगे, हाफ कप matar डालेंगे, हरा वाला matar है ये, इसे डालेंगे। आप इसमें काबुली chana, छोले जो होता है वो भी डाल सकते हैं, राजमा भी डाल सकते हैं। सभी को धोकर इसे पाँच घंटे के लिए सोख करके रखेंगे। पाँच घंटा हो गया है, अच्छे से फूल गया है, chana matar सब अच्छे से फूल गया है, सॉफ्ट हो गया है ये। दो पानी से इसे धोकर और साफ़ कर लिए हैं। इसे प्रेशर कुकर में डालेंगे। बहुत ही हेल्दी सब्जी बनकर तैयार होता है। आप चाहे तो इसे स्प्राउट्स भी कर सकते हैं, उसके बाद बना सकते हैं। इसे कपड़े में बांधकर दो दिन के लिए रखेंगे, स्प्राउट्स इसका निकल जाएगा, तब सब्जी बना सकते हैं। प्रेशर कुकर में डालकर इसमें पानी डालेंगे, नमक डालेंगे, हल्दी पाउडर, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ढक्कन लगाकर चार विसिल आने तक पकाएंगे, सॉफ्ट होने तक। चार विसिल में अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। हल्दी पाउडर और नमक को मिक्स कर लिए हैं। इसका ढक्कन लगाकर चार विसिल आने पे गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। मसाले तैयार कर लेंगे। अदरक और लहसुन लेंगे, आपके पास अगर पेस्ट है तो वो डाल लें। इसे ग्राइंडर जार में पीस लेंगे। भुना हुआ जीरा पाउडर, धनिया पाउडर डेढ़ चम्मच डाले हैं, थोड़ा सा ज़्यादा ही डालेंगे धनिया पाउडर। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच डालेंगे, कलर के लिए डालेंगे बस इसे। तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, जीरा और सौंफ का पाउडर डालेंगे। इन सभी को ग्राइंडर जार में पीस लेंगे। आप चाहे तो अदरक और लहसुन का पेस्ट डालकर, पानी डालकर इस मसाले को मिक्स कर लें। चार विसिल आने पे गैस का फ्लेम ऑफ कर लिए हैं। ये इसका विसिल निकल गया है, अच्छे से ये सॉफ्ट हो गया है chana और matar. एक और मसाला अलग से तैयार करेंगे। दो मीडियम साइज का प्याज लिए हैं, इसे लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लेंगे। और एक खोपरा लिए हैं सूखा हुआ नारियल, इसे लंबे लंबे इसे भी स्लाइस में कट करेंगे। तवा गरम करेंगे। तवा गरम हो गया है, इसमें प्याज डालेंगे। पहले प्याज ही डालेंगे, प्याज को हल्का सा भून लेंगे। प्याज को चलाते हुए भून लेंगे, हल्का सा कलर चेंज होने तक इसे भूनेंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है इस तरीके से सब्जी।
प्याज भूनने लगा है, इसमें कोई मसाले नहीं डालेंगे, बस प्याज और खोपरे को ही भूनेंगे। प्याज भूनने लगा है, दो मिनट और इसे भूनेंगे। प्याज भून गया है, इसमें खोपरा डालेंगे, नारियल आप चाहे तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, ग्रेट करके डालेंगे तो फिर लास्ट में डालेंगे नारियल को। दो मिनट और इसे भून लेंगे। आप इसे पैन में भी भून सकते हैं, तवे पे आसानी से ये भून जाता है। भून गया है प्याज और खोपरा दोनों ही। इस गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। ठंडा होने पे इसे पीस लेंगे, ग्राइंडर जार में डालकर बारीक पेस्ट बना लेंगे। पैन गरम करेंगे, पैन में तेल डालेंगे। एक बड़ा चम्मच तेल डाले हैं। तेल गरम कर लेंगे, इसमें जीरा डालेंगे, तेज़पत्र डालेंगे, हींग, मेथी डालेंगे, थोड़ा सा ही डालेंगे मेथी को। मेथी को ज़्यादा भूनेंगे नहीं। इसमें मसाले को डाल लेंगे, अदरक लहसुन और सारे मसाले को डाल लेंगे और इसे भून लेंगे। तीन से चार मिनट मसाले को भूनेंगे। हल्दी पाउडर डालेंगे इसमें। हल्दी पाउडर डालकर इसे मिक्स कर लें। आप मसाले के साथ में ही हल्दी पाउडर को भी डाल सकते हैं पीसने के समय। थोड़ा सा और पानी डालेंगे इसमें और मसाले को भून लेंगे। चलाते हुए मसाले को भूनेंगे। तीन मिनट मसाले को भून लिए हैं। तेल सेपरेट हो गया है। प्याज और खोपरे का पेस्ट डालेंगे इसमें। सारे मसाले को डाल लेंगे। इसमें और कोई भी मसाले नहीं डालेंगे, बस इसी से बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है सब्जी। प्याज और खोपरे का पेस्ट डालकर इसे मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे। दो से तीन मिनट और भूनेंगे इसे। अच्छे से इसे मिक्स कर लिए हैं। नमक डालेंगे, मसाले के अनुसार से इसमें नमक डालेंगे। पहले भी नमक डाले हैं इसमें। नमक डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। इसे ढककर दो से तीन मिनट और पकाएंगे। तेल सेपरेट होने तक मसाले को भून लेंगे। अगर आपको पानी थोड़ा सा लगे तो एक दो चम्मच पानी भी डालकर इसे भून सकते हैं। तेल सेपरेट हो गया है। तीन मिनट और मसाले को ढककर पका लिए हैं। मसाला अच्छे से भून गया है। mix sprouts डालेंगे इसमें। chana मटर सारा ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, तो इसे ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे, पहले इसे मिक्स कर लेंगे। ग्रेवी के अनुसार से इसमें पानी डालेंगे और ज़्यादा देर तक नहीं पकाएंगे, इसे दो से तीन मिनट इसे ढककर पका लेंगे। इसे मसाले के साथ में पहले मिक्स कर लेंगे। वन फोर्थ कप इसमें पानी डालेंगे। पानी डालकर मिक्स करेंगे और इसे ढककर दो से तीन मिनट ही पकाएंगे।
तीन मिनट के बाद ढक्कन हटाकर सब्जी को चेक कर लेंगे। mix sprouts sabji बनकर तैयार हो गया है। आप इस लास्ट में धनिया पत्ती, गरम मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं। गरम मसाला पाउडर हम नहीं डाल रहे हैं, आप चाहे तो डाल लें। इसे मिक्स कर लिए हैं। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। सब्जी बनकर तैयार हो गया है। आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें। Thank you, bye.